कि अध्य करने वाली हूं जैसा कि आपको दिख रहा है यह बहुत बड़ा सा पारसल तो नहीं है कि अंदर क्या है को स्केद्ट घ shifts day toot आप मेरे चैनल को आप पहली करते हूं सब्सक्राइब मैं चैनल विडियो तोड़ा सबस्प्राहा नगा तो लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा तो चलिए फटाफट से मैं इसे अन्बॉक्स करके दिखाती हूं कि इसके अगर क्या है चलिए तो यह आप देख सकते हो उनकी पैकेजिंग इस तरह से है और इसे मैं फटाफट से जो है अभी आपको ओपन करके दिखाने वाली हूं और यह है गाइस कंपनी जो है एरिस्ट्रोक्रेट की है और इसकी जो है आप देख रहे होंगे ब्याइपी इंडर्स्ट्री लिखी हुई है यह ब्याइपी की ही एक कंपनी है जो ही बहुत अच्छी ब्रैंड है गाइज ये है हमारा आज का जो अन्बॉक्सिंग पार्सल है ये है गाइज एर्स्ट्रिकेट ट्रॉली जो होता है वो मैंने मंगवाया है फ्लीप कार्ट से और कुछ इस तरह से आप देख रहे हैं पैक करके उन्होंने भेजा है पैकिंग वाइस तो गाइज बहुत ही अच्छी इनकी पैकिंग है ये इनका बॉक्स था और ये इनकी पैकिंग है बहुत ही अच्छी तरह से इन्होंने जो पैकिंग करके भेजा है तो चली मैं इस पैक 250 रुपए की इनकी MRP है बट मुझे जो है बहुत ही ये सस्ता पड़ा है बहुत ही अच्छी डील में मिझे मिली है ये तो मैं वो भी आपको बताऊंगे कि मुझे कितना पेड करना पड़ा है देखने में लगता है यहां से इन्होंने जो है इस तरह से टेप मार कर रखा हुआ है मैं आपको दिखाती हूँ अस्ते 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 कोलो वाव पलर वाइस तो गाईज बहुत ही अच्छा कलर है कैमरे में इसे स्काइब्लू दिख रहा है बढ़ यह स्काइब्लू नहीं है गाईज यह है सी ग्रीन मैं आपको इस तरह से दिखाती हूँ ये चारों सरब से चार विल्स दिया गया है तो इसे आपको लेने में भी खीचने में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है आप देख रहे होंगे बहुत ही अच्छी है मुझे तो परस्नली बहुत अच्छा लगा और यहां जो है कुछ इस तरह से इनका जो एरिस्ट्रोकेट का नाम जो है लोगो दिया गया है और यह है इसका हैंडल कुछ इस तरह से बैक में जो है यह इसे ट्रॉली के लिए दिया गया है वाव यह भी बहुत अच्छा है और ऐसा नहीं है कि इसकी जो हैंडल है इसकी लेंद भी बहुत अच्छी है लेंद वाइस भी अच्छा है काफी मैं लुक बाइस भी आपको दिखा रही हूँ बाहर से तो गाइस ओवराल मुझे बहुत पसंद आया है आप देख सकते हूँ कुछ इस तरह से तो चलिए अब मैं जो है इसे अंदर से कैसा है इसका लुक मैं आपको दिखाती हूँ तो गाइस यह कुछ इस तरह से जो है आपको दिख रहा होगा यहाँ पर लॉक लगे हुए है आप चाहे तो इसे लॉक भी कर सकते हो कुछ इस तरह से नंबरिंग वाइस दिया गया है जैसे कि हर ट्रॉली बैग में रहता है इस पर भी दिया गया है गाइस तो आप इसे अपने अकॉर्डिंग लॉक कर सकते हो तो फिलाल मैं आपको दिखाती हूँ ओपन करके इसकी जिब जो है वो भी काफी अच्छी दी हुई है तो यह है इसका अंदर का लुक वाओ बहुत ही क्यूट सा है गाइस यह चोटा सा है अगर आप कहीं पर एक दो दिन के लिए जर्नी पर जा रहे हो तो उसके लिए यह काफी अच्छा है स्पेस के मामले में जैसा होता है केविन बैग उसी तरह से है इस पर दिया गया है यह जो है आप अपने सामान को रखने के बाद इसे कुछ इस तरह से जिक्जाग करके आप इसे लॉक कर सकते हो इसके अलावा आपको इधर जो है एक जिप मिलती है कुछ इस तरह से आप इसे सामान रख सकते हो कुछ इस तरह से तो कैसा लगा यह मेरा आज का ट्रॉली बैग आप मुझे जरूर बताईए गाइस मुझे तो ओवर लुक इनका जो है बहुत लिए अच्छा लगा है तो मैं इसे तो रखने वाली हूँ क्योंकि मैंने सोचा था कि पता नहीं कैसा आएगा तो मैं पहले देखूंगी उसके बाद ही मैं रिसाइट करूंगी कि मुझे रखना है या फिर वापस करना है तो मुझे तो गाइस बहुत अच्छा लगा है आपको कैसा लगा आप जरूर गताईए इसकी जो इवार्पी है वह थी 5150 जैसे कि यहां लिखा हुआ है अपकर नहीं पताया था पहले भी कि 5150 बट मुझे जो है इसकी जो डील में मुझे प्राइज दिली है आप बिलीव नहीं कर पहुए गाइस ऑन्ली 1299 जी हां 1299 याने कि 1299 रूपी तो गाइस मुझे लगता है कि मेरी ये बिल बहुत ही अच्छी डिल है मुझे बहुत पसंद आई है तेरस रूपे में अगर आपको ऐसे घुमने वाले चार चक्के वाले विएपी के आपको एक ट्रॉली बैक मिल जा रहे हैं तो मुझे लगता है इससे अच्छी डील आपको कही नहीं मिल सकती तो गाइस पटापट से जौब लिपकार्ट से शौपिंग करो आज से जो है इसी सेल लगी हुई है बढ़ी मत जाएएगा कल मेरा वीडियो फिर से आने वाला है और मैं फिर से और इस फ्रॉली बैक की अंडॉक्सिंग करके आपको दिखाने वाई हूं तो गाइस जरूर से देखेंगा कल का वीडियो तब तक के लिए वाबाई